इस वीडियो में हम लोग डिसक्स करेंगे कंटरसेप्टिव हिस्ट्री और प्रेक्टेस सबसे पहले हम देखते हैं कि कंटरसेप्शन क्या होती है आप कंटरसेप्शन को होती है वीडियो को हम कंटरसेप्शन भी कहते है अगर बात करते हैं रिगार्डिंग दा हिस्ट्री ऑफ करने के लिए फिर आपके पास एंशन ग्रीक्स आई वो सर्टन टाइप अव हर्बल मेडिसन यूज करते थे अगर हम कल्चर्स के बात करते हैं अगर हम कल्चर्स के बात करते हैं तो there are different contraceptive practices in Muslim world and then Christianity Christians के अंदर उनके जो practices that are quite different और जो in comparison with the Christian जो Islamic history है उसके अंदर है कि उनके जो contraceptive method थे information थी वो ज़्यादा valid था या ज़्यादा informed था procedure वो early Islamic writing were more accurate than early Christian writing early Christian writing से बहुत ज़्यादा accurate थे Islamic writing थी in the ancient time में further अगर हम Indian sub-Indian continent की बात करते हैं तो वो as a rock salt को use किया करते थे to kill the pregnancy or to kill the sperm के वो ताके conception ना हो सके फिर contraceptive in modern ages की बात करते हैं यह तो अभी हम ancient की बात करें थे modern में क्या और है by the end of 18th century European को यह एसास होना शुरू हो गया कि अगर यह contraception को नहीं करेंगे तो population जो है growth increase हो जाएगी और अगर population growth increase हो जाएगी तो परवर्टी जो है वो बहुत जादा उसका increase होगी यह परवर्टी इस लिंक विदा पॉपलेशन ग्रोथ पॉपलेशन ग्रोथ जादा होगी तो आपकर resources काम होंगे फर्दर जो development हुई in with the contraception in 19th century के अंदर कुछ और 18th century के अंदर 19th में कुछ ऐसे थिंख थे जो के पास से आ रहे थे और कुछ new methods used होई जिसमें quietless interrupts था, lactation था, abortion था, कुछ public lecture था by giving some sort of public education, health awareness public aids थे, कुछ paid aids थी थीए गया, लोगों के awareness थीगई कुछ additional certain method use हो रहे थे for contraception in 18th century and the start of the 19th century में अच्छे पर कुछ ऐसे reversible methods थे जो के पहले भी यूज हो रहे थे लेकिन उसको बाद में एक standardized way में यूज किया गया, जिसमें एक intrauterine method है, intrauterine device रखके contraception को stop किया गया hormonal method है, जिसमें hormonal birth control pills थी, कुछ barrier matter थे जिसके तो contraception को prevent किया गया या prevent करने के methods बताए गया अच्छा और जो दियागा, fertility awareness based methods जो है, लोगों को, खारतीन को, family को, couples को बताए गया कि किस तरह से वो अपनी pregnancy को या avoid कर सकते हैं birth control को lactational amenorrhea का concept जो है, बताए गया, lactational amenorrhea concept is actually very old concept but yeah reversible contraceptive method में यूज वा, lactational amenorrhea ये होता है कि अगर ये खातून अपने बच्चे को दो साल तक अपना दूद पिलाती है जो कि जिसके बार में हमारा मख़भी कहता है कि माँ बच्चे को दो साल तक अपना दूद पिलाए अगर माँ बच्चे को दो साल तक अपना दूद पिलाती है तो माँ जो है next pregnancy से naturally अपने आपको save कर सकती है तो that is also known as a natural family planning method जो के nature की तरफ से आपको दिया गया है अगर माँ अपनी बच्चे को अपना दूद पिलाएगी तो next pregnancy से दो साल तक वो अपना आपको protect कर सकती है in that case वो जो birth spacing का time period है वो increase हो जाता है यादि कि एक के बाद दूसरे की जो birth spacing है वो दो से तीन साल तक पिछली जाती है so this is the natural family planning method आप इस family planning method के ओपर बहुत जादा stress की जा रहा है because it's natural जो हमने कुछ नहीं करना सिर्फ माने बच्चे को दो साल तक अपना दूद पिलाना है पार्टेस इंटरप विड्रॉल का method है जी उसके बाद कुछ surgical procedures है जो के permanent contraception में आ जाते है जिसको हम permanent कहते हैं जी इसके तूब permanent जो है वो contraception हो जाएगी उसमें कुछ male stylization है और कुछ female है female के अंदर tuber ligation है और कुछ other methods होते हैं जिसके तूब आप एक खातूर अपने आपका जो उसका रिप्रेक्टिव सिर्फ में उसको permanently इस तरह से करस देती है कि वो दोबारा उसको conceive नहीं कर सकते जो history की कुछ चीज़ें थी वहाई जो reverse होके कुछ present method में use हो रही है और आप लोगों को awareness आगी है contraception के बारे में और ये कि अगर contraception करेंगे तो family जो population growth है वो एक हद तक control रहेगी और population growth control रहेगी तो आपके जो country economy है वो आप होगी और जो आपकी resources है वो आप उसके जो आपकी population एगर population काम होंगे तो equally distribute करके अपनी country को uplift कर सकते हैं thank you very much students